हाई गाईज हेलो एंड वालकम बैक तो में चैनल लाव व्यूडी और ड्यूडियस हो गाईज आज का जो वीडियो है इसमें मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही परसिद्ध आयूरवेदिक मैडिशन टॉनिक असोकारिस्ट का रिव्यू लेकर आई हूँ असोकारिस्ट आयूरवेद की महान दवाओं में एक है और इसका उब्योग आयूरवेद में सद्यों से होता आ रहा है यह एक बहुत ही परसिद्ध आयूरवेदिक फीमेल टॉनिक है जो लगभग सभी प्रकार के इस्त्री रोगों में as a cure medicine कार्ग साबित हुआ है असोकारिस्ट आयूर्या यानि मासिक धरम का ना होना में भी असरदार है और जो महिलाए infertility यानि बाजपन की समस्या से जूज रही है बाजपन की प्रॉब्लम से ग्रिशित है ऐसे महिलाओं को कुछ महीने असोकारिस्ट का सिवन जरूर करवाया जा रही है असोकारिस्ट त्री दोश ना सकी यानि वाट कफतीनों को बिलेंस बढ़ाई रखने में बहुत ही ज्यादा फाइदेमत है यह एक बहुत ही परसिद्ध आयूर्विदिक फोमुला है जो ओविरी के रोगों तता गर्भास्ये के विकारों को दूर करने में काफी ज्यादा असोकारिस्ट में बोजूद असोक की छाल के अलावा अन्य जड़ी बूटिया एंटी इंफलमेट्री प्रभाव पैदा करती है जो गर्भास्ये ओविरी तथा री प्रोजेक्टिव अंगों को नुक्षान होने से बचाती है तो क्या है असोकारिस्ट और कौन-कौन से रो एंड तक मेरे साथ जरूर बने रहेगा वीडियो बहुत ही ज्यादा यूस्फुल है पूरा जरूर देखेगा तो चलते हैं वीडियो में उससे पहले आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट रहेगी वीडियो अच्छा लगे यूस्फुल लगे प्लीज वीडियो लाइक और स सब्सक्राइब करें तो सबसे पहले क्या है असो कर रिस्ट आप असो के पेड़ की चाल के द्वारा ही आइवर वीडिक टोनिक का निर्मान किया जाता है असो के चाल में और जडी बूंत्य मिला कर इस और शदी को बनाया जाता है इसमें लगबग 5 परसंट से 10 अल्कोहल हो असोकरिस्ट में कई प्रकार के एंटि आक्सिदिन्ट वे एंटि बेक्टिरियल के साथ साथ कई प्रकार के विजामिन पाई जाते हैं जो शरीर के पतीरोध क्षमता को मजबूत बनाने का काम करते हैं यही वज़े है कि इस पशिद्ध जड़ी बूटी के दवा कई पॉपूलर कमपनी कई प्रकार के प्रोड़क्ट तैयार करती हैं तो चलिए अभी बात कर लेते हैं इसके फाइदों के बारे में हैवी ब्लीडिंग में लाब कारी मासिक धर्म की समस्या के समय आपके हामोंस में भारी बदलाव आने लगता है यदि आपको पीरियट टाइम के समय हैवी ब्लीडिंग की प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है और इसके साथ-साथ आपको पेट तर जिसी समस्या का सामना करना पड़ रहा है तो आप असोकारिस्ट के सेवन दोरा अपनी इस समस्या को आसानी से खतम कर सकते हैं पीरियट के दोरान अधिक ब्लीडिंग होना गर्भास से रोग का संकीत होता है तो ऐसे में असोकारिस्ट का सेवन आपके लिए काफी फाइदे मंद होगा असोकारिस्ट को महिलाओं के अनुकूल जड़ी बूटी से तयार किया गया है दूसरा जो इसका बेनिफिट है पैल्विक इंफ्लेमेट्री डिजीज यानि स्ट्रॉनी सूजन कि अगर आपको प्रॉबलम है तो आपके लिए भी असोकारिस्ट का सेवन काफी फाइदे मंद रहेगा असोकारिस्ट में पाई जाने वाली कंपोजिशन सरीर में एंटी इंफ्लेमेट्री के बरभाव को कम करते हैं और सरीर में सूजन जिससे सरीर गरभास्टे ओवरी और रिप्रोजेक्टिव अंगों को हानी पहुंचाने से बचाता है अगला जो इसका बेनिफिट है PCOS यानि पॉलिसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम एक ऐसी बीमारी है जो रिप्रोजेक्टिव ओम्र की महीलाओं में होती है जब उनका हामोरल ऐसंतोलन होता है इसे महीला के सरीर में मेल हार्मोन का लेवल है वो बढ़ जाता है जिसके कारण ओवरी पर एक से अधिक सिस्ट हो जाते है तो इस तरह है कि बीमारी में असोकारिस्ट एक फाइदे बंद और शर्दी है जिसका उप्योग कर आप इस बीमारी से अपने आपको बचा सकते है अगला जिसका बेनिफिट है हार्मोन इस्टर को समान रखना उन्हें बैलेंस रखना महीला के सरीर में हार्मोन हमेशा बदलते रहते हैं जिस वज़े से अन्वांटेज हेर ग्रॉथ मोहांसे आना वजन बढ़ना जैसी परिशानियों को सामना करना पटा है ऐसे में असोका के दर्द बैक्टेरियल इन्फेक्षन जैसी बिमारियों में उप्योगी है आपके पाचन तंतर को बहतर बनाता है असोकरिस्ट पाचन तंतर को बढ़ाने में हैल्पफुल होता है यह मैराबॉलिस्म में सुधार करता है इसके साथ ऐसी और भी कई सारी बिमारिया रब्त प्रदर यानि मासिक धर्म में अधिक ब्लीडिंग होना और मासिक धर्म की एने मित्ता सफेद पानी यानि लिकोरिया खून की कमी पीडिट के दोरान दर्द पीट में दर्द है रजनोबरती में भी असोकारिस्ट का सेवन बहुत ज्यादा फाइदेमंद है यह हड्डियों के खनीज के नुक्षान को रोकने में मदद करता है जो मैनोपोस के दोरान सुरू होता है असोकारिस्ट का सेवन ज्यादा तर ओवरी के रोगों और गर्भास्य के विकारों को दूर करने में काफी ज्यादा फाइदेमंद है तो चलिए अभी बात कर लेते हैं कि पूरी तरह से एक आयरवेदिक टोनिक है जिससे एमोमन किसी तरह की साइड इफेक्ट नहीं होते हैं लेकिन इससे सेवन से कुछ परिसानियों का सामना आपको करना पड़ सकता है असोकारिस्ट का सबसे जो नॉर्मल साइड इफेक्ट होता है माहावारी में देरी होना और मासिक धरम के दुरान ब्लीडिंग में कमी होना अब बात करें कि किन लोगों को असोकारिस्ट का सेवन नहीं करना चाहिए तो गरवती महिलाओं को असोकारिस्ट का सेवन नहीं करना चाहिए इसके अलावा अगर आपको कोई विसेस बिमारी है तो असोकारिस्ट का सेवन न तो चलिए अभी हम बात कर लेते हैं इस प्रोडिक्ट की पैकेजिंग के बारे में पैकेजिंग काफी अच्छी है ग्लास बोडल में आपको ये प्रोडेक्ट है वो मिल जाता है इसकी कोई आउटर पैकेजिंग नहीं आती है और डाबर कंपनी दौरह तयार किया गया चलिए बात कर लेते हैं इसके इंग्डेजिंट की काफी सारे इसके अंदर जड़ी बूंटिया डाली गई है तो कुछ मैं आप लोगों को रीड करके बता देती हूं असोक अश्रदी में जो मैं इंग्डेजिंट है वो असोक की चाल में ही अन्य इंग्डेजिंट है वो तो इस तरीके के इसके अंदर काफी सारे इंग्डेजिंट डाले गए हैं सारे के सारे महिलाओं के सरीर के लिए काफी जड़ा बैनिफीसिल इंग्डेजिंट है और महिलाओं के सरीर को धान में रखके इस तरीके के इंग्डेजिंट इस और शद्दी में तरी डाले गए ह चलिए बात कर लेते हैं कि किस तरीके से आपको इसका 7 करना है असोकरिस्ट का 7 सुभै शाम दोनों वक्त करना चाहिए और खाली पेट आपको इसका 7 नहीं करना है खाना खाने के बाद में करना है दिन में दो बार बराबर मात्रा में पानी मिला कर यानि 15 ml असोकरिस्ट सिर्फ के साथ में आपको बराबर मात्रा में पानी मिलाना है और उसके बाद में इसका 7 करना है अगर आप अकेले ही असोकरिस्ट का 7 करोगे तो इसका उल्टा आपर साइध इफेक्ट भी हो सकता है और कब तक आपको इस सिर्फ को लेना है तो इसके लिए आप डोक्टर से भी परामस कर सकते हैं So guys I hope मेरे द्वारा दियोई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक शेर कीजिएगा So मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई